हम लाते हैं टॉप न्यूज आपके फेवरिट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ अब मिया नवाज श्रीफ के नीचे काम कर सकते हैं मैं कर सकता हूँ चाहदरी निसार आन फायर इतना सियासी यतीम नहीं के जूनियर को सर या मैडम कहूं मरियम नवाज के मातहद काम करने से साफ इंकार डॉन लीक्स पर सीए सी ना बुलाई गई तो रिपोर्ट फुद मन्जर आम पर ले आउंगा साबिक वजिर दाखला की धंकी पंजाब फौरी हाजर हों साफ पानी पराहमी केस में चीफ जस्तिस का हुकम लोहर पंजाब का दिल है क्या सुलूक किया जा रहा है सुप्रीम कोट बरहम शहबाज शरीफ मसरूफ है उन्हें कुछ मुहलत दे दे तीस सेकेटरी की इस्तिस साफित मिसाब ने कल सोब 11 बजे पेश होने की हिदायत कर दी अमिर खान एमकेम के दो ग्रुप्स में सियासी जंग जारी कोई हार मानने को तयार नहीं दोनों ग्रुपों ने आज फिर अपने अपने इजलास बुला लिए उन्ट किस करवट बैठी गा अजब तक मेडिका फोरम आईनी कानूनी फोरम है इस संकार में लेकिन कहीं न कहीं आपसे बताएं न कुछ रैनू कट्टे बीच में अपना किर्धार अदा कर रहे हैं उनको इंशालला इडेंटिफाइड लगे मुटहदा राहनुमाओं के बायानाद जल्ती पर तेल का काम करने लगे फारुक सत्तार ने राबिता कमेटी अराकीन को कल तक की आखरी वार्निंग दे दी तो खाजा इजार अलहसन ने रेलू कट्टों को लगाम डालने का मशवरा दिया मसला हल ना होने पर इस सीफा देने की भी पेश कर जितनी कोशिशें की जा सकती हैं वो करनी चाहिए आखरी अखरी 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 तक और मैं इसको कहूँ के हंडिया बीच चौराहे में नहीं फूटनी चाहिए घर के मामलाद घर में रखने चाहिए मतहदा कौमी मूवमेंट नॉट फर सेल हनिया बीच चौराहे फूटने पर रऊव सिदीकी दुखी घर की बात घर में रखने का मशवरा भी दिया पारूप सतार से 30 साल का साथ है एक्तिनाफात होते रहते हैं मीदिया से गुट को मैं चाहरा हूँ कि ना सिर्फ ये दूनों एमकेम मिलें जो अभी दो हो गई है अभी तक तो एमकेम पाकिस्तान है उनमें बलके पीएसपी भी इनके साथ बिलें ताकि वो लोगों के लिए पुट कर सके मतहिदा और पीएसपी मिलकर काम करें वजिर अला से मुराद अली शाह की मुराद अल्ला की लाठी बे आवाज होती है एमकेम को कराची में बे गुना होके खुन की आह लगी साइद गनी के लफजी वार इमकेम के साथ जो कुछ हो रहा है ना ये कराची शेहर में जो बे गुना दोगों का खुन वहा है ये उसका उसकी आह उनको लगी है इन्होंने कभी खौफ खुदा नहीं किया इन्होंने शेहर को बरबाद किया पिश्टियाल अंगे इस तकारीर केस पारुक सच्टार आमिर खान कुर नवीत कमर मनसूर और महफूस यार खान बिमार पड़ गए रिपोर्ट पेश ना करने पर इंसिदाद देशत गर्दी अदालत बरहम तफ्तीशी अफसरान को तहवील में लेने का हुक्म मतहदा बानी और मफरूर मुल्जिमान के एक बार फिर वारन जारी प्रावल पिंडी की तफ्तीशी टीम इंतजार करती रही और साबक वजीर आजम पेश ना हुए नवास शरीफ हाजरी के बजाए इससाब अदालत में अपनी सफाई देंगे जराए शरीफ फैमली जिम्नी रिफरेंसेज अलजीजिया और फ्लैक्शिप केसेज में दाखिल किये जाएंगे जो लोग वोट खरीद कर सैनेट में आएंगे हम जादी तोर पर उनको मकाबला करेंगे उनको पत्राम करेंगे उनको अवाम के अदानत में पेश करेंगे यूँकि जो लोगों का जमीर खरीद कराए वो लोगों की नमाइंदगी नहीं कर सकता सैनेट इलेक्शन से कबल खरीदों फरोग के उजामात वजीर आजब ने भी मुखालपीन को आड़े हातों लिया वोट खरीद कर सेनेटर बनने वालों से मकाबला करने का एलान अवाम फेसला करें काम करने वालों को मुन्तखिब करना है या गालिया देने वालों को तक्रीब से किता जैनब गतल केस का जेल ट्राइल चुरू मुल्सिम इमरान पर फर्द जुर्म आएद ना हो सकी दोबारा समात बारा फरवरी को होगी सुप्रीम कोर्ट ने चालान जमा होने पर अस्पुद नोटिस निम्टा दिया पॉलिस की कारकरदगी पर इतमेनान का इसार टॉपिंग मॉल के ट्राइरूम में खुफिया कैमराज का मौामला दुनिया नियूस की खबर पर हल चल बरकरार पंजाब हुकुमत भी मुताहर रेक सूबे भर में चेकिंग के लिए चार रुक्नी कमिटी बनाने की हिदायत पैसलाबाद फ्रेंचाइस के मालक का सुराग मिल गया लेकिन सियासी अस्तोर रसूख के बाइस पुलिस गिरेबान पर हाथ न डाल पाए लाहूर मॉल रोट पर मुसलसल तीसरे रोज भी धरने वालों का कब्जा मेकमाई सेथ के मुलाजमीन ने अपने हकूक के लिए लोगों के हकूक रूंत डाले एतजाज के बाइस बत्तरीन ट्राफिक जैम शेरी गंटों फसे रहे फजाई हुदूत की खिलाफ वर्जी पर शाम ने इसराईल को सबक सिखा दिया एंटिये क्राफ्ट फाइर से एफ सिक्स्टीन जंगी तैयारा मार किराया पालिट में चलांग लगा कर जान बचाई वाफे के बाद खत्रे के सायरन को जुखे मौसम की अंगडाई जियारत में वर्फ की जियारत कल से खियावर फफ्तून खौफ, फाता, बालाई पंजाब, इसलाम अबाद, कश्मीर और गिल्गित बलतिस्तान में बादल बरसने की पेश गोई पीके रंग अभी से जमने लगे कराची नैशनल स्टेडियम में फाइनल की तायारियां घर मुल्की सेकिरिटी कंसल्टेंट जाइजा लेने पहुच कए कल फूल ड्रेस रेहरसल होगी एकसला में उन्होंने एक जारहाना प्रेस कानफरंस की और सियासी तोर पर मतहर्रक होने का ऐलान कर दिया चाधरी निसार अली खान ने साथ ही ये भी वाज़ किया कि मैं मर्यम नवाज के मातहद काम नहीं कर सकता ये भी कहा कि इतना सियासी यतीम नहीं हूँ कि किसी जूनियर को सर या फिर मैडम बुरातर हूँ अपने से सीनियर के मातहद तो काम कर सकता हूँ लेकिन जूनियर अपना लीडर बरदाश नहीं कर सकता जी हाँ चाधरी निसार ने की प्रेस कानफरेंस धुआदार जारेहाना मूट में दिखाए दिये और कहा कि सियासी तोर पर मतहरिक हो रहा हूं ये भी कहा कि जड़िस की जाद पर हमले करें तो मसला घंबीर होता है डॉन लीक्स पर सीए सी ना बुलाए गई तो रिपोर्ट मनजर आम पर लाने की बात की उनका कहना था कि मर्यम नवास के मातहद काम नहीं कर सकता चादरी निसार ने कहा कि इतना सियासी यतीम नहीं हूं कि जूनियर को सर और मैडम बोलता रहूं साबक वजिर दाखला चादरी निसार का कहना था कि अपने से सीनियर के मातहद काम कर सकता हूं मगर जूनियर के मातहद काम नहीं कर सकता उनका मसीद क्या कहना था? आईए देखते हूं लीक्स के हवाले से वजात की जाए पार्टी के अंदर वजात भी होनी चाहिए और इन चीजों का मदावा भी होना चाहिए और अगर पार्टी ने मुनासिब न समझा तो फिर पब्लिक ली इस चीज की तशीर करना वो एक आप्शन मेरे पास है जब से मुश्किलाथ चुरू हुई हमारी हकूमत की और मुस्रिम लीग नून की मैंने उस वक्त रेकॉर्ड पे हैं मैंने कहा था कि न तो कोई और गुरूप बन रहा है न कोई फौवर्ट ब्लॉक बन रहा है और मुझे तो कभी सोचे भी मत कि मैं किसी ऐसे किसी करवाई का ह हो सकती है स्यासी तोर पर मुतरक किस तरह इसकी वज़ात अगर मैं ज्यादा करूंगा तो शायद वो पार्टी के लिए मुश्किलाथ पैदा करे इसलिए मैं निजए इस पहले कहा है कि मैं इस इंदजार में हूँ कि सेंट्रल एग्जेक्टिव कुमिटी या सेंट्रल वर हमदाना कठा होता है बैट के मुशावरत करता है और हल निकालता है देखें कबल जब वक्त हरी चीज क्यों मुसलत करना चाहते हैं और यह आप लोगों की सुई मरियम नवाज मी क्यों पसी हुई है इस वक्त और भी बहुत सारी सीनियर क्यादत है मुस्लिम लीग नून में आप आप किसी और की भी बात करें आप यह कुछ पांचमा सवाल है मरियम नवाज का तो आप आप मुझे मुझे अगर इश्टाल दिलाने चाहते हैं तो मैं मैं चोज़ साब की सवाल की जवाब में कह चुका हूँ कि मैं अपने से सीनियर के नीचे काम कर सकता हूँ अपने मैं इतना सियासी यतीम नहीं हूँ कि मैं अपने से जूनियर को सर या मैडम करता पर इसे बर बात करने के लिए हमायसत मौजूद हैं तद्जियाकार आयाज अमीर साब आयाज अमीर साब परवेश रशीद के बयान पर रद्दे अमल के बाद अब चौधरी निसार ने प्र कि जो ये आज का एक तकरीमन इलान बगावत है वो मिया नवाज शरीफ के खिलाफ है पार्टी के खिलाफ नहीं है और जो मरियम का नाम भी लिया वो बात मिया नवाज शरीफ की बती है और इस से साफ पता चलता है कि पार्टी में दो आ रहा हैं एक ये कि जिस रास्ते पे मिया नवास शुरीफ और मर Yiman ौन्वास चाल रही हैं उसके वो जो हमायती हैं कि ऐसा ही हुएना चाहिए और दूसरे वो जिसके इनके मिया नवास शुरीफ के अपने भाई जो है पजब के चीफ मिनिस्टर और इस लोग और उन में चौधरी निसार शायमिल है अब इसका जो मतलब है मेरा खिया जो जिसकी एहमियत है प्रेस कांफरेंस की कि ये आइंदा की जो आने वाला जो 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 खुछ वक्त है उसमें जो नक شा बनने वाला है उसकी कुछ निशानदेही ये प्रेस कांफरेंस कलती है औ तो इससे आप शायद एक कमजोर सा अंदाजा लगा सकें कि शायद चौदरी निसार के जहन में ये बात है कि मिया नवाज शरीफ का सियासी चाप्टर जो है वो बंद होने जा रहा है चाए वो अदालतों के जरीए चाए लैब के फैसले के जरीए चाए कुछ और जरीए चाए किसी और तरीके से तो ये जो अलम बगावत है जो एलान बगावत है ये मिया नवाज शरीफ के खिलाख है थाएभ कर थाएभ के जरीफ किसी और तरीके से जरीफ के जरीफ के खिलाएभ कर दो ये शरीफ कर दो शरीफ कर दो दो हूटर जरिए बागावत है